जो हर कुडम लिपी महान है सांगी साड़ा कर बौदल और अना साड़ा लिखान सिखान है तो हराइक सभी कर आधर्मान सांगी का मतलब होता है अनेक और अना का मतलब होता है एक अर्थात अनेक सब्द के बदले एक सब्द कुड़ं, लिपी, महाने, सांगी, साड़ा, कर, बोदल, उना, साड़ा, लिखान, चिखान, कुड़ं, लिपी, महाने, सांगी, साड़ा, कर, बोदल, उना, साड़ा, लिखान, चिखान, सांगी, साड़ा, उना, साड़ा, जे, जैनिक, दाथ, ने, खेक, जै, जैनिक, दाथ, ने, जैनिक, दाथ, ने, खेक, सोसूर, घारे, रहया, मरोद, सोसूर, घारे, रहया, मरोद, सोसूर, घारे, रहया, मरोद, कर, अना, साड़ा, घार, जामाई, घार, जामाई, जैकर, गाते, खुब, बोल, आहे, जैकर, गाते, खुब, बोल, आहे, जैकर, गाते, खुब, बोल, आहे, कर, अना, साड़ा, बोली माँ, बोली माँ, जैकर, मोने, डौर ने खेक, जैकर, मोने, डौर ने खेक, जैकर, मोने, डौर डेखेक, कर, अना, साड़ा, नी डौर, जैकर, काम, करे, मोने, देखे, जैकर, काम, करे, मोन, नी, देखे, जैकर, काम, करे, मोन, नी, देख, कर, अना, साड़ा, कोड़ी, प्रशी धरकन, आंद्रम, कारी, और साइटकार, जैहे, कवी, डौक्टर, मुरली, धर, मातु, ने, कुड़म, लिपी, काईसकार, किया था, इसलिपी का प्रथम परकाशन, फरवरी 2001 में, दामो दर्मोहर हिंदी मासित पत्रिका में हुआ था, धन्यवाद,